अब हम लोग आगे के टाइप को समझते हैं, आ, लेकिन आगे के टाइप को समझने से पहले कुछ बातों को हम लोग समझते हैं। आ, क्या है ना कि <clears throat> आ, जैसे अगर हम लोग कहते हैं कि रेट, रेट के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। जैसे अगर हम लोग कहते हैं ना कि रेट पाँच प्रतिशत है, इसका मतलब क्या है, इन चीज़ों को हम लोग थोड़ा सा समझते हैं इसको। आ, उसके बाद क्या होना आगे कुछ टाइप में ये हमें आ, बहुत ही ज़बरदस्त काम देने वाला है। अगर हम ये कहें रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है ना पाँच प्रतिशत है, इसका मतलब क्या हुआ, रेट ऑफ इंटरेस्ट पाँच प्रतिशत होने का मतलब ये है ना, कोई मूलधन सौ रुपये है, उसमें से क्या हुआ एक साल में इंटरेस्ट कितना बना, पाँच रुपए का इंटरेस्ट बना। अगर हम ये कहें कहीं दस प्रतिशत का रेट ऑफ इंटरेस्ट है, दर दस प्रतिशत है, इसका क्या मतलब है कि सौ रुपए मूलधन में से एक साल में कितना ब्याज मिल रहा है, तो दस प्रतिशत का मतलब है दस रुपए ब्याज मिल रहा है। अगर हम ये कहें <clears throat> कि पंद्रह प्रतिशत का रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इसका मतलब क्या है कि सौ रुपए मूलधन में एक साल का, ध्यान ये देना है, एक साल का इंटरेस्ट कितना है तो पंद्रह रुपए। या फिर ये भी कह सकते हैं सौ रुपए मूलधन है जिसमें एक साल में कितना मिल रहा है तो पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट है, तो सौ रुपए ये पंद्रह रुपए, इसका मतलब एक सौ पंद्रह रुपए मिल रहा है, अमाउंट एक सौ पंद्रह मिल रहा है, या फिर इंटरेस्ट ये कह दें पंद्रह रुपए। बातों को ध्यान से समझना है। अगर हम ये कहें कहीं ये लिखा हुआ है कि आठ प्रतिशत की दर से, इसका मतलब क्या हुआ, सौ रुपए में से इंटरेस्ट कितना लगेगा, आठ रुपए इंटरेस्ट लगेगा। मतलब सौ रुपए मूलधन है जिसमें से एक साल का, ये चीजें समझ, समझना जरूरी, एक साल का इंटरेस्ट कितना, आठ रुपए इंटरेस्ट लग रहा है। या फिर इसको दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं एक सौ रुपए मूलधन है जिसमें एक साल में वो कितना हो जा रहा है, आठ प्रतिशत की दर से आठ रुपए इंटरेस्ट, मतलब सौ रुपए ये आठ रुपए, एक सौ आठ रुपए हो जाता है, हम ये भी कह सकते हैं। <clears throat> अगर कहीं ऐसा लिखा हुआ है कि इस तरीके से सौ रुपए इंटरेस्ट और एक साल में सौ रुपए मूलधन का एक साल में क्या हो रहा है तो बीस रुपए इंटरेस्ट बन रहा है। सौ रुपए का एक साल में बीस रुपए इंटरेस्ट बन रहा है, इसका मतलब रेट, रेट ऑफ इंटरेस्ट हम क्या कह सकते हैं, बीस प्रतिशत का इंटरेस्ट है। बातों को ध्यान से समझना है। अगर कहीं इस तरीके से लिखा हुआ है कि सौ रुपए मूलधन में <clears throat> एक साल का इंटरेस्ट क्या है ना, एक साल का इंटरेस्ट है सात रुपए, सात रुपए इंटरेस्ट है। इसका क्या मतलब है, सौ रुपए मूलधन में एक साल का इंटरेस्ट कितना है, सात रुपए, इसका मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, दर कितना है, तो सात प्रतिशत है। इन चीजों को ध्यान से समझना है। अब <clears throat> दूसरी बातें समझते हैं। अगर हम ये मानते हैं कि दो हजार रुपए मूलधन है रेट ऑफ इंटरेस्ट दस प्रतिशत है और टाइम दो साल है। अगर हम ये कहें इसका साधारण ब्याज क्या होगा, ब्याज क्या होगा ये निकालना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं ना, मूलधन, समय और दर को गुना करके बटे अगर सौ कर दे तो ये हमारा इंटरेस्ट मिल जाएगा ना। <clears throat> जैसे मूलधन की जगह पे हम लोग दो हजार रुपये और रेट के जगह पर दस प्रतिशत और समय के जगह पे दो साल बटे सौ कर दे तो क्या मिल गया, ये चार सौ रुपये इंटरेस्ट बन रहा है ना फॉर्मूला के अकॉर्डिंग जैसे हम लोग करते हैं। मतलब रे, साधारण ब्याज, ब्याज किस पर डिपेंडेंट है, तो मूलधन, समय और दर पे डिपेंडेंट है। अब एक बात समझना है, अगर हम ये कहें <clears throat> समय हमारा दो साल था, इसे क्या करते हैं एक साल में कन्वर्ट कर देते हैं। एक साल में, ध्यान से समझना है, समय हमारा था दो साल, इसे क्या करते हैं एक साल में कन्वर्ट करते हैं। इसका मतलब ये दो कहां जाएगा, इस दो को या तो मूलधन के साथ रख देंगे या तो रेट के साथ रख देंगे। जैसे हम क्या कह रहे हैं कि मूलधन पहले तो इस समय दो साल है ना, इस समय दो साल के जगह पे समय के जगह पे एक अगर रख लेते हैं तो ये दो कहाँ जाएगा, हम मूलधन के जगह पे भेज देते हैं। तो दो हजार और ये गुना दो कितना हो गया। अब मूलधन हम लोग रख ले चार हजार और रेट दस प्रतिशत और समय एक साल, देखते हैं क्या इंटरेस्ट में कोई फर्क भी पड़ रहा है। दो जीरो दो जीरो खत्म, फिर इंटरेस्ट तो चार सौ ही आ रहा है। <clears throat> ध्यान से समझना है, दो साल था लेकिन हमने क्या किया, इसको एक साल में कन्वर्ट कर दिया। एक साल में कन्वर्ट कर दिए तो ये दो कहाँ गया, तो हम मूलधन में जाके गुना कर दिए। दो हजार गुना दो हो गया चार हजार। समय को एक साल में कन्वर्ट कर दिए फिर भी इंटरेस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ा। या फिर इस दो को क्या करते हैं ना, रेट के साथ लगा देते हैं, फिर भी इंटरेस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब मूलधन है दो हजार, रेट फिलहाल है दस प्रतिशत, समय है दो साल, दो साल को बना रहे हैं एक साल में, इस दो को क्या करते हैं रेट के साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मतलब दस प्रतिशत की जगह पर रख लेते हैं बीस और समय को कर लेते हैं एक, फिर भी देखते हैं कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है इंटरेस्ट पर, ये चार सौ रुपए ही इंटरेस्ट बनता है। <clears throat> मतलब ये है समय को एक साल में बनाने के लिए इस समय को या तो हम लोग मूलधन के साथ भेज सकते हैं या तो इस समय को हम लोग रेट के साथ भेज सकते हैं। तब तो हम लोग यहाँ पहुंच सकते हैं, रेट निकालने के लिए यहाँ पहुंच सकते हैं ना। एक सौ रुपए मूलधन में एक साल का इंटरेस्ट अगर सात है, एक साल का इंटरेस्ट अगर सात है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कहेंगे, सात प्रतिशत। अगर इन चीजों को आप समझ रखे हैं तो अब हम लोग आते हैं सवाल में। अब हमारा सवाल क्या है, हमारा क्वेश्चन क्या है ना, कहता है दो स्रोतों से पंद्रह सौ रुपए पर तीन वर्ष के पश्चात मिले साधारण ब्याज का अंतर तेरह दशमलव पांच जीरो रुपए, तो उनके ब्याज दरों का अंतर क्या है। इसका मतलब ये <clears throat> दो आदमी से पंद्रह सौ पंद्रह सौ ले रहा है, एक आदमी से पंद्रह सौ रुपए लिया और एक दूसरे आदमी से पंद्रह सौ रुपए लिया। तीन साल के बाद क्या हो रहा है, तीन साल के बाद उसके ब्याज का अंतर कितना जा रहा है, तो तेरह दशमलव पांच जीरो। अब एक बात सोचना है भाई, मूलधन दोनों से पंद्रह पंद्रह सौ लिया, टाइम भी तीन तीन साल चला, लेकिन इसका ब्याज में अंतर कैसे हो गया, क्योंकि इसके रेट में अंतर है। पहले वाले का रेट कुछ होगा, दूसरे वाले का रेट कुछ होगा, इसी वजह से ब्याज में अंतर आ गया। तो हमसे ये पूछा गया ब्याज दरों का अंतर क्या होगा। हम क्या करते हैं ना, <clears throat> बेसिक एक बार कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं। ब्याज का अंतर दे रखा है, हम लोग फॉर्मूला भी ब्याज का लगाते हैं। ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है? मूलधन गुना समय गुना दर बटे सौ। मूलधन, पहले आदमी का मूलधन पंद्रह सौ, उसका समय कितना? तीन साल, और इसका रेट कितना? तो कैपिटल आर मान लेते हैं और बटे कर देते हैं एक सौ। अब अंतर है तो माइनस लगाते हैं। दूसरे का मूलधन कितना? पंद्रह सौ, इसका समय कितना? तीन साल, और इसका रेट स्मॉल are रख लेते हैं, बटे सौ कर लेते हैं। इसी दोनों का अंतर कितना है? तो तेरह दशमलव पांच कर ही सकते हैं ना। अब दो जीरो दो जीरो कैंसिल, इसमें दो जीरो दो जीरो कैंसिल, क्या मिल जाएगा? पंद्रह गुना तीन पैंतालीस कैपिटल आर माइनस पंद्रह गुना तीन पैंतालीस स्मॉल are बराबर क्या मिल गया? तेरह दशमलव पाँच। <clears throat> अब दोनों से पैंतालीस कॉमन ले लेते हैं, उधर भेज देते हैं। पैंतालीस कॉमन ले लेते हैं तो क्या मिलेगा? आर माइनस आर, और पैंतालीस को इधर भेज देते हैं तो डिवाइड हो जाएगा तेरह दशमलव पाँच बटे क्या हो गया? तो पैंतालीस हो गया। ये यहाँ पे लास्ट में यहाँ पे तेरह दशमलव पाँच जीरो है, जीरो ना भी ले तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। हो गया, इसको सॉल्व करते हैं, क्या मिल जाएगा? पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस, पंद्रह गुना पंद्रह तिया एक सौ पैंतालीस, ये कट गया तीन बार में, क्या मिला? तीन बटे दस, मतलब जीरो दशमलव तीन प्रतिशत। हमसे ये पूछा गया ना ब्याज दरों का अंतर, अंतर मतलब माइनस, दोनों के दर का अंतर कितना आ गया? जीरो दशमलव तीन प्रतिशत आ गया। एक तो ये हमारा बेसिक मेथड है। अगर अब हम बात करें जो चीजें अभी सिखाया गया है उस पर अगर हम काम करें तो कैसे काम होगा। <clears throat> हम एक बात बताते हैं, अगर हम ये कहें कि पंद्रह सौ रुपए मूलधन है, कितने समय के लिए है? तो तीन साल के लिए। दूसरे आदमी से भी पंद्रह सौ रुपए लिया, कितने समय के लिए? तो तीन साल के लिए लिया। अब क्या हुआ, इसके ब्याज का अंतर कितना है? तो तेरह दशमलव पांच है। <clears throat> अगर हम ये भी तो कह सकते हैं ना पंद्रह सौ रुपए मूलधन है तीन साल के लिए, अगर हम इसे एक साल में कन्वर्ट करें तो अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया ना, इस तीन को हम लोग मूलधन के साथ रख सकते हैं, मतलब पंद्रह सौ गुना तीन अगर कर लें, हम ये कह सकते हैं पैंतालीस सौ रुपए मूलधन एक साल के लिए हो सकता है, इंटरेस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर इसको भी क्या कह सकते हैं, पैंतालीस सौ रुपए मूलधन हो जाएगा कितने साल के लिए, एक साल के लिए हो जाएगा। ऐसा तो हम लोग बिल्कुल ही कह सकते हैं ना। अब आगे बढ़ते हैं, <clears throat> हम ये कह रहे हैं कि जब पैंतालीस सौ रुपए मूलधन है तो एक साल में ब्याज का अंतर कितना है, तो तेरह दशमलव पांच का अंतर है। कह ही सकते हैं ना, पैंतालीस सौ रुपए जब मूलधन है और एक साल के लिए तो ब्याज का अंतर <clears throat> अंतर कितना है, तो तेरह दशमलव पांच है। इसको हम लोग क्या करते हैं, सौ बनाते हैं। सौ बनाने के लिए क्या, पैंतालीस सौ को सौ बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पैंतालीस से भाग देना पड़ेगा, तो ये सौ बन जाएगा। तो हम क्या कहते हैं, अगर सौ रुपए मूलधन हो तो एक साल में ब्याज का अंतर क्या होगा, यहां हम लोग पैंतालीस से भाग दे दिए, इधर साइड भी पैंतालीस से भाग देना पड़ जाएगा, तेरह दशमलव पांच में हम लोग पैंतालीस से भाग लगा देते हैं, क्या मिल जाएगा ये सेम उसी तरीके से इसको सॉल्व कर लेते हैं, नीचे आ जाएगा दस, ये नौ बार में और ये तीन बार में, तीन से तीन बार में, तीन बटे दस मतलब जीरो दशमलव तीन। अब सौ रुपए मूलधन, एक साल में ब्याज का अंतर जीरो दशमलव तीन, तो रेट का अंतर कितना हो जाएगा? तो जीरो दशमलव तीन प्रतिशत का यहाँ सौ ही गया, यहाँ एक साल आ ही गया, जीरो दशमलव तीन का अंतर, इसका मतलब रेट का अंतर कितना है? तो जीरो दशमलव तीन का अंतर है। <clears throat> बिल्कुल आसानी से इस कॉन्सेप्ट से सॉल्व हो जाता है। आप लोग चाहे तो एक बार अगर समझ में ना आया हो तो वीडियो को एक बार फिर से रिपीट करके देख लें। और अब इसको वीडियो पॉज करके इस सवाल को बनाएं, सेम उसी कॉन्सेप्ट पे अगर हम लोग इसको बनाते देखते मिलता है आंसर नहीं मिलता है। दो स्रोतों से चार हजार रुपए पर चार वर्ष के बाद मिलने वाले साधारण ब्याज में चार सौ अस्सी रुपए का अंतर हो तो उनके ब्याज दरों का अंतर क्या होगा? इसका मतलब क्या है, एक आदमी से चार हजार लिया, दूसरे आदमी से भी चार हजार रुपए लिया, कितने समय के लिए? दोनों से चार चार साल के लिए लिया, तो ब्याज का अंतर कितना हुआ? चार सौ अस्सी का ब्याज का अंतर हुआ। फिर वही काम करते हैं, <clears throat> हम ये कहें चार हजार रुपए ये लिया चार साल के लिए एक आदमी से, दूसरे आदमी से भी चार हजार रुपए लिया ये चार साल में, इसको एक साल में कन्वर्ट कर लेते हैं, फिर ये टाइम मूलधन के साथ चला जाएगा। तो क्या कहेंगे, ये सोलह हजार रुपए लिया एक साल के लिए, बिल्कुल ही कह सकते हैं। इसमें भी उसी तरीके से कह सकते हैं, सोलह हजार रुपए लिया कितने, एक साल के लिए लिया। आते हैं अब इसको क्या कहेंगे, भाई साहब अगर ये सोलह हजार रुपए इसका मूलधन है तो एक साल में इसके ब्याज का अंतर कितना है, तो चार सौ अस्सी रुपए का अंतर है। <clears throat> तो हम लोग फिर से यहाँ सौ रुपए बनाते हैं। सौ रुपए बनाने के लिए दो जीरो छोड़ दे तो एक सौ साठ, मतलब इसमें एक सौ साठ से भाग लगाएंगे, इधर भी एक सौ साठ से भाग लगाना पड़ेगा। तो सौ रुपए मूलधन है तो एक साल में चार सौ अस्सी बटे एक सौ साठ कर देते हैं, क्या मिल गया, तीन रुपए का अंतर होगा। अब जैसे सौ रुपए मूलधन है, एक साल में ब्याज का अंतर तीन रुपए, तो रेट का अंतर कितना हो जाएगा, रेट का अंतर हो जाएगा कितना, तो हम यहीं से कह देंगे तीन प्रतिशत का अंतर हो जाएगा। ये भी लिखने की जरूरत नहीं थी अगर हम इसको सही तरीके से अगर समझ ले तो। <clears throat> चलो <clears throat> अब फिर से आते एक सवाल पे। अब हमारा क्वेश्चन क्या है, एक व्यक्ति एक हजार रुपए प्रति माह दो वर्ष तक बैंक में जमा करता है और उसे समय के अंत में छब्बीस हजार पांच सौ रुपए प्राप्त होता है, तो कितने की दर से साधारण ब्याज प्राप्त, कितने की दर से साधारण ब्याज प्राप्त हुआ। मतलब क्या है ना, एक आदमी है जो एक एक हजार रुपए हर महीने जमा करता है, कितने समय तक, दो साल तक, चौबीस महीने तक जमा करता है। कोई एक आदमी एक एक हजार रुपए चौबीस महीने तक जमा किया, इसका मतलब वो बैंक में कितना रुपए जमा कर दिया, चौबीस हजार रुपए जमा कर दिया। और उसको समय के अंत में कितना मिल रहा है, छब्बीस हजार पांच सौ, मतलब मिश्रधन उसको कितना मिल रहा है, छब्बीस हजार पांच सौ मिल रहा है। सीधी सी बात है, कोई आदमी चौबीस हजार रुपए जमा किया, उसको मिला कितना, छब्बीस हजार पांच सौ, तो इंटरेस्ट कितना होगा, दोनों को माइनस कर लेते हैं तो पच्चीस सौ रुपए क्या हुआ, इसे इंटरेस्ट मिला। ये बातें समझ में आ रही है। <clears throat> अब कहता है हमसे इसमें पूछा गया रेट, अब इसका रेट बताओ। अब सीधी सी बात समझना है, इसको इंटरेस्ट किस हिसाब से मिलेगा। <clears throat> पहला महीना ये हजार रुपए जमा किया है तो एक हजार रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा। अगले महीना एक हजार और जमा कर दिया, इसका मतलब दो हजार पर इंटरेस्ट मिलेगा। उसके अगले महीने एक हजार और जमा कर दिया, अब तीन हजार पर इंटरेस्ट मिलेगा। इसी तरह से एक एक हजार बढ़ता हुआ चला जाएगा। लास्ट में क्या होगा, तो इसको चौबीस हजार रुपए पर इंटरेस्ट मिलेगा। अब ध्यान से समझना है, पहला महीना क्या हुआ, एक हजार रुपए बैंक में जमा किया, तो इसको एक हजार पर इंटरेस्ट मिलेगा ना। इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, मूलधन गुने समय गुने दर बटे सौ। मूलधन ये है, दर क्या है पता नहीं, और समय एक महीना, क्योंकि एक ही महीना तक हजार रुपए चलेगा, अगले महीना दो हजार पर इंटरेस्ट चलेगा। और जब महीना है तो नीचे हमें क्या करना पड़ेगा, बारह से भाग देना पड़ेगा और नीचे सौ आता है। फिर आगे बढ़ते हैं, अब अगले महीना क्या होगा, एक हजार और जमा कर दिया, दो हजार पर इंटरेस्ट मिलेगा, रेट क्या है पता नहीं, एक बटे <clears throat> फिर बारह गुना सौ। इसी तरीके से ये चलते चलते क्या होगा ना, लास्ट में चौबीस हजार पर इसको इंटरेस्ट लगेगा, रेट क्या है तो मालूम नहीं, समय एक, नीचे में वर्ष में बनाने के लिए बटे बारह और ये कर दिए सौ, यही सब मिलाकर इसका इंटरेस्ट हो गया। और इसका टोटल इंटरेस्ट कितना है तो पच्चीस सौ रुपए बराबर में रख दिए पच्चीस सौ। <clears throat> ये ऐसे इसको मिलता है। अब इसको करते हैं सॉल्व। सब में क्या होगा, दो जीरो दो जीरो हर एक में होगा कैंसिल, क्लियर। अब देखते हैं बचा क्या, ऊपर में यहाँ बच रहा है दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी करके बच रहा है ना। ध्यान से समझना, सब में क्या है ना, दस बीस तीस बच रहा है, सब में एक एक जीरो बच रहा है। इसका मतलब हम क्या करते हैं, दस कॉमन लेते हैं। अगर दो दो जीरो बचता तो सौ कॉमन लेते हैं। सब में दस दस कॉमन ले लिए, नीचे आते हैं तो सब में बारह दिख रहा है, साथ ही साथ ऊपर में आर दिख रहा है तो आर भी कॉमन ले लेते हैं। अब क्या बचा, ध्यान से समझना है। अब बच रहा है ना, यहाँ दस में से दस कॉमन ले लिए एक बचा, बीस में से दस कॉमन ले लिए दो बचा, तीस में से दस कॉमन ले लिए तीन बचा, इसी तरह से दो सौ चालीस में से दस कॉमन ले लिए एक जीरो हटा लिए तो चौबीस बचा। इसका मतलब क्या है ना, एक प्लस दो प्लस तीन करके कहां तक बचा है, चौबीस तक बचा है। अब ध्यान से समझना, <clears throat> अब इसको जोड़कर कैसे रखेंगे, एक से लेके चौबीस तक को हम लोग कैसे जोड़ते हैं, जितना सबसे बड़ा नंबर हो, एक से लेके जितने तक का हो, जितना बड़ा नंबर हो उसको रखना है। चौबीस तक का है तो चौबीस रख लेते हैं, एक बढ़ाकर रखते हैं पच्चीस बटे दो कर लेना, तो ये हमारा योग आ जाता है। फिर से एक बार सुन लेना है, जितना नंबर हो एक से लेके जहां तक जाना हो, अगर दस तक जाना हो तो दस गुना ग्यारह बटे दो, बीस तक जाना है तो बीस गुना इक्कीस बटे दो, चौबीस तक जाना है एक से चौबीस तक जोड़ना है तो चौबीस गुना पच्चीस बटे दो, और यही किसके बराबर है तो रेट इंटरेस्ट पच्चीस सौ के बराबर। <clears throat> अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन जो करेंगे ना, डायरेक्ट यहीं से काम करेंगे, इस बात को समझें, डायरेक्ट यहां से हम लोग काम करेंगे, क्योंकि हर एक सवाल में क्या होगा ना, अगर मासिक जमा कर रहा है तो नीचे बारह तो आना ही होगा, और हर एक सवाल में क्या होगा, जीरो जीरो क्या होगा, अगर इस टाइप से अगर दिया हुआ है तो जीरो जीरो कटेगा ही और दस कॉमन आएगा ही। तो ध्यानपूर्वक हम लोग डायरेक्ट अब यहीं से काम करेंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं। पच्चीस सौ से पच्चीस कट गया, पच्चीस सौ से पच्चीस सौ बार में, इसका बारह से चौबीस दो बार में, दो और दो खत्म, एक जीरो एक जीरो खत्म, यहाँ पूरा खत्म हो गया। रेट क्या मिल गया ना, दस प्रतिशत का इसका रेट हो गया, बिल्कुल आसानी से सॉल्व हो गया। अब सेम इसी टाइप का एक सवाल है, आप लोग चाहो तो इसको वीडियो पॉज करके बना सकते हो। <clears throat> इसको हम लोग बनाते हैं। नौ हजार रुपए जमा उधार दिया, किस शर्त पे दिया गया, उधार ली गई धनराशि को एक हजार रुपए की मासिक दस किस्तों में दस महीने में वापस कर देगा। ध्यान से देखना है, नौ हजार रुपए उधार लिया, अब क्या करेगा ये, एक एक हजार रुपए ये चुकाएगा हर महीने। क्या करेगा, एक हजार रुपए देगा और दस महीने तक ये देगा। भाई साहब ये लिया है नौ हजार रुपए और एक एक हजार दस महीने तक दिया, मतलब दस हजार दे दिया। सीधी सी बात है, नौ हजार लिया, दस हजार दे दिया, इसका मतलब इंटरेस्ट कितने का बना, इंटरेस्ट बना हजार रुपए का। इसको हम लिखते भी नहीं, डायरेक्ट काम करते, हजार रुपए का इंटरेस्ट बना। अब ध्यान से समझना, <clears throat> अब ये समझना है पहले इसको इंटरेस्ट कितने रुपए पर चलेगा, नौ हजार पर, क्योंकि नौ हजार रुपए उधार लिया है। पहले महीना हजार देगा, फिर उसके बाद हजार देगा, फिर उसके बाद हजार देगा। इसका मतलब है पहले महीना नौ हजार पर इंटरेस्ट चलेगा, अगले महीना एक हजार दे देगा, आठ हजार पर इंटरेस्ट चलेगा, उसके अगले महीने एक हजार दे देगा, सात हजार पे इंटरेस्ट चलेगा। इसी तरीके से छह हजार पे, पांच हजार पे, तीन हजार पे, लास्ट में क्या होगा तो एक हजार पर इंटरेस्ट चलेगा। अब ध्यान से समझना है, जैसे इसमें क्या था ना, एक हजार दो हजार स्टार्ट हुआ था, इसमें क्या हुआ उल्टा चल रहा है, नौ हजार आठ हजार सात हजार करके आएगा, तो कोई दिक्कत नहीं, काम वही होगा सेम। <clears throat> अब सेम वैसे ही सोचते हैं, सब में क्या होगा, जैसे नौ हजार है, ऊपर दो जीरो नीचे दो जीरो खत्म हो जाएगा, सिर्फ नब्बे बचेगा। इसी तरीके से अस्सी बचेगा, सत्तर बचेगा, नब्बे बचे, सॉरी नब्बे बचेगा, अस्सी बचेगा, सत्तर बचेगा, साठ, फिर पचास, चालीस, तीस, दस, इस तरीके से बच जाएगा। हम लोग क्या करते हैं, फिर से वही काम, दस कॉमन ले लेते हैं, सब में एक एक जीरो है, दस कॉमन ले लिए, बटे नीचे मासिक जमा कर रहा है तो बारह आएगा ही आएगा, रेट सब में होता है तो आर रख लिए इंटू। अब ये ध्यान से देखना है, नब्बे था जिसमें से दस कॉमन लिए, सिर्फ नौ बचा, अस्सी रहेगा, अस्सी था उसके बाद आठ बचा, दस कॉमन लेने के बाद सत्तर में सात बचेगा। इसका क्या मतलब है ना, नौ प्लस आठ प्लस सात प्लस छह करके कहाँ तक है तो एक तक है। फिर वही काम है, एक से नौ तक जोड़ना है। एक से नौ तक जोड़ने का मतलब क्या है, ये बड़ा नंबर नौ लिए, फिर एक ज्यादा और बटे कर लिए दो, बराबर में कितना इंटरेस्ट, हजार रुपए का इंटरेस्ट हो गया। बातें खत्म है, सॉल्व कर लेते हैं, एक जीरो एक जीरो इस दोनों से खत्म कर लेते हैं, तीन से तीन बार में और तीन से चार बार में। अब तो कैंसिल नहीं हो रहा है ना, चार गुना दो आठ, आठ गुना दस अस्सी, रेट क्या मिल गया, रेट मिल गया अस्सी बटे तीन प्रतिशत या फिर छब्बीस पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत का रेट मिल गया। <clears throat> अगर आप लोग चाहे तो पहले इस तरीके से एक बार सेट कर लें, अगर ज़्यादा दिक्कत हो रहा है समझने तो इस तरीके से आप लोग सेट करें, लेकिन अगर आप लोग कोशिश कर लेना तो यहीं से हमारा आंसर आ जाएगा। अगर किसी को दिक्कत हो ना ये समझने में तो हम लोग ये कहेंगे नौ हज़ार रुपये पर ये इसको पहले रेट क्या था पता नहीं, एक महीने का इंटरेस्ट हो गया और गुना ये बारह कर देते, फिर इसी तरीके से एक हज़ार दे दिया तो आठ हज़ार पे रेट पता नहीं एक महीना, फिर ये सौ और महीना साल में बनाने के लिए आ गया नीचे बारह, इसी तरीके से लास्ट में क्या होगा तो दस हज़ार इंटू आर बाय हंड्रेड, ये हंड्रेड इंटू बारह कर देते, बराबर में हज़ार रखेंगे, फिर से बातें वहीं पहुंच जाएगा। तो इस चीज़ों को लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये समझना होगा तो हम लोग टाइम को बचा पाएंगे। तो विशेष आज के लिए इतना रहने देते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो, वीडियो में। धन्यवाद।